नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। अदालत की एक अहम टिप्पणी आई है। अदालत ने कहा कि लंबे समय तक शारीरिक संबंध बनाने के बाद यदि कोई शादी करने से इनकार कर देता है तो उसे धोखाधड़ी नहीं माना जा सकता। वहीं महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि भाजपा बिना झिझक झूठ बोलती है। उन्होंने भाजपा नेताओं को आड़े हाथ लिया है। इस बीच महाराष्ट्र राज्य सड़क परिवहन निगम के कर्मचारियों की जारी हड़ताल में एक और बड़ा पेंच सामने आया है। राज्य सरकार ने कर्मचारियों की मांग को लेकर बॉम्बे हाई कोर्ट में पेश की गई रिपोर्ट में विलीनीकरण के मुद्दे पर कोई स्पष्ट जवाब नहीं दिया है। उधर मंत्री नवाब मलिक ने कहा कि उनके बेटे के घर ईडी की कोई छापेमारी नहीं हुई है। इसके अलावा भाजपा नेता किरीट सोमैया ने कहा कि आने वाले कुछ दिनों में मैं प्रदेश सरकार के कई मंत्रियों का पर्दाफाश करने वाला हूं। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
लंबे समय तक शारीरिक संबंध बनाने के बाद यदि कोई शादी करने से इनकार कर देता है तो उसे धोखाधड़ी नहीं माना जा सकता। निचली अदालत की ओर से एक युवक को दोषी ठहराए जाने के फैसले को पलटते हुए बॉम्बे हाई कोर्ट ने यह टिप्पणी की है। पालघर के रहने वाले काशीनाथ घरात के खिलाफ गर्लफ्रेंड की शिकायत पर पुलिस ने धारा 376 और 417 के तहत बलात्कार और धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया था। गर्लफ्रेंड का आरोप था कि काशीनाथ ने शादी का वादा करके उससे फिजिकल रिलेशन बनाए और फिर वादे से मुकर गया। इस मामले में 19 फरवरी 1999 को अतिरिक्त सेशन जज ने काशीनाथ को रेप के आरोप से बरी कर दिया था, लेकिन धोखाधड़ी का दोषी करार दिया था। अदालत ने काशीनाथ को तीन साल तक शादी का वादा कर संबंध बनाने और फिर मुकर जाने के आरोप में एक साल की कड़ी कैद की सजा सुनाई थी। घरात ने इस आदेश को बॉम्बे हाई कोर्ट में चुनौती दी थी, जहां जस्टिस अनुजा प्रभुदेसाई की सिंगल बेंच ने उसे धोखाधड़ी के आरोप से भी मुक्त कर दिया। जस्टिस प्रभुदेसाई ने कहा कि तथ्य ये बताते हैं कि महिला और आरोपी के बीच तीन साल लंबी फिजिकल रिलेशनशिप चली और दोनों का अफेयर था, लेकिन महिला के बयानों से ये साबित नहीं होता है कि वह किसी तरह के धोखे में रखी गई थी। अदालत ने कहा कि दो बातें साबित होनी चाहिए, पहली ये कि गलत जानकारी देकर शादी की बात की गई थी, दूसरी ये कि वादा ही गलत था और उसके बहकावे में आकर ही महिला यौन संबंधों के लिए राजी हो गई थी। इस मामले में इस बात का कोई सबूत नहीं मिलता है कि आरोपी महिला के साथ शादी नहीं करना चाहता था।
महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि भाजपा कांग्रेस की प्रसिद्धि नीतियों का उपयोग कर अपनी नीति बताती है और बिना झिझक झूठ बोलती है। भाजपा एमवीए के सहयोगियों पर डीबीटी का मतलब बदलकर डीलर, ब्रोकर और ट्रांसफर बता रही है। भाजपा सही मायने में खुद देश के सबसे बड़े डीलर और ब्रोकर है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा पुणे में महाराष्ट्र सरकार में शामिल दलों पर लगाए गए आरोपों का जवाब देते हुए पटोले ने कहा कि देश की जनता अच्छी तरह से जानती है कि किस पार्टी ने विमुद्रीकरण के दौरान करोड़ों रुपए के पुराने नोटों को बदला। राफेल घोटाला आज भी लोगों की याद में ताजा है। शाह का महाराष्ट्र सरकार का इस्तीफा देकर चुनाव कराने का बयान गलत है। उन्हें लोकतंत्र का सम्मान करना चाहिए। सत्ता के भूखे लोग ही इस तरह के बयान दे सकते हैं। यदि वे महाराष्ट्र सरकार को इस्तीफा देकर चुनाव करने की बात करते हैं तो उन्हें भी केंद्र सरकार को बर्खास्त कर दोबारा चुनाव कराना चाहिए। तब पता चलेगा कि देश की जनता में उनके खिलाफ कितना असंतोष है। उन्होंने आरोप लगाया कि सार्वजनिक क्षेत्र की कई प्रमुख कंपनियों को उनके कुछ उद्योगपति मित्रों को बेच दिया है। यह हास्यास्पद है कि देश की सबसे बड़ी डीलर और ब्रोकर भाजपा अब कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और शिवसेना पर आरोप लगा रही है। महाराष्ट्र राज्य सड़क परिवहन निगम के कर्मचारियों की जारी हड़ताल के बीच राज्य सरकार ने कर्मचारियों की मांग को लेकर बॉम्बे हाईकोर्ट में पेश की गई रिपोर्ट में विलीनीकरण के मुद्दे पर कोई स्पष्ट जवाब नहीं दिया है। राज्य सरकार की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता सीके नायडू ने न्यायमूर्ति पीबी वैराले की खंडपीठ के सामने कहा कि राज्य सरकार ने कर्मचारियों के आर्थिक हित को ध्यान में रखा है। इसके तहत सरकार की ओर से कर्मचारियों को वेतन वृद्धि, उनकी बकाया राशि व वरिष्ठता के हिसाब से उन्हें पदोन्नति भी दी है। इस पर कर्मचारी संगठन की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता गुणरत्न सदाव्रते ने कहा कि विलीनीकरण के मुद्दे पर कमेटी ने कोई ठोस आश्वासन नहीं दिया है। अब तक चौपन कर्मचारी आत्महत्या कर चुके हैं। वर्तमान में कर्मचारी संगठन हड़ताल पर नहीं, बल्कि कर्मचारियों की मौत के चलते शोक पर है, इसलिए वे काम पर नहीं लौट रहे हैं। इस दौरान उन्होंने अड़तालीस हजार कर्मचारियों के आवेदन भी कोर्ट के सामने रखे। एसटी महामंडल के कर्मचारियों की मांग है कि उन्हें राज्य सरकार के कर्मचारियों के समान माना जाए। मामले से जुड़े सभी पक्षों को सुनने के बाद खंडपीठ ने कहा कि स्कूल व कॉलेज खुल गए हैं, इसलिए एसटी कर्मचारी स्कूल जाने वाले बच्चों की परेशानी को समझे और काम पर लौटे। खंडपीठ ने कहा कि अब हम इस मामले में न्यायालय की अवमानना का नोटिस जारी करेंगे। राकापा प्रवक्ता व राज्य के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री नवाब मलिक ने अपने बेटे फराज मलिक के घर प्रवर्तन निदेशालय के छापे की खबरों को गलत बताया। मलिक ने कहा कि उनके बेटे के घर ईडी की कोई छापेमारी नहीं हुई है। इससे पहले भाजपा नेता मोहित कंबोज भारतीय ने दावा किया कि ईडी ने यूनियन बैंक घोटाले में नवाब मलिक के करीबियों के ठिकानों पर छापेमारी की है। मोहित का दावा है कि फराज मलिक ही कंपनी के निदेशक और धोखाधड़ी के साजिश करता थे। यही नहीं, मोहित ने यह भी कहा कि मलिक ने महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार के जरिए तीन हजार करोड़ की संपत्ति जमा की है। ये संपत्ति भंगार बेचकर नहीं, लोगों को लूटकर हासिल की गई है। मोहित ने यह भी कहा कि नवाब मलिक ने उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई बम धमाकों के आरोपियों से भी संपत्ति खरीदी है।
उन्हें जेल भेजा जाना चाहिए। दरअसल, यूनियन बैंक से हुई 135 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी के मामले में इन दिनों ईडी कार्रवाई कर रही है और पिछले कुछ समय से अलग अलग लोगों के ठिकानों पर छापेमारी की जा रही है। सोमवार को भी जाँच एजेंसी ने कुछ ठिकानों पर छापेमारी की। धोखाधड़ी करने का आरोप जिन कंपनियों पर है, उनमें से एक मलिक के छोटे बेटे फराज निदेशक थे। इसी को लेकर आरोप प्रत्यारोप जारी है। भाजपा नेता किरीट सोमैया ने शिरडी में साई बाबा के दर्शन के बाद कहा कि मैंने साई चरणों में भ्रष्टाचार मुक्त महाराष्ट्र का संकल्प लिया है। आने वाले कुछ दिनों में मैं प्रदेश सरकार के कई मंत्रियों का पर्दाफाश करने वाला हूँ। साई दर्शन के बाद मंदिर परिसर में साई बाबा मंदिर के सुरक्षा अधिकारी परदेशी ने किरीट सोमैया का सम्मान किया। शिवसेना के मंत्री गुलाबराव पाटिल की हेमा मालिनी पर टिप्पणी के बाद सोमैया ने उद्धव सरकार की उद्धट सरकार जैसे शब्दों में आलोचना की है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की अलीबाबा चालीस चोर की टीम है। जमा किए माल का हिसाब लेने के लिए ईडी के उनके घर आने का डर नवाब मलिक को सता रहा है। उन्होंने कहा कि जिसने भी चोरी की है, उस पर कार्रवाई तो निश्चित होगी। सोमैया ने कहा कि अहमदनगर ज़िले में राज्य मंत्री प्राजक्ता तनपुरे ने शरद पवार के मार्गदर्शन में गुप्त रूप से राम गणेश गडकरी चीनी मिल का अधिग्रहण कर लिया और कारखाने की ज़मीन अनिल देशमुख को हस्तांतरित कर दी। शरद पवार के आशीर्वाद से लाखों किसानों की सहकारी चीनी मिलों को राष्ट्रवादी कांग्रेस के नेताओं ने हड़प कर लिया है। चुटकी लेते हुए कहा कि मुख्यमंत्री ही घर नहीं बैठे, बल्कि सरकार के सभी मंत्री कोमा में हैं। ठाकरे सरकार के सभी मंत्री पैसे गिनने में व्यस्त है। एसटी कर्मचारियों की हड़ताल पर उनका ध्यान नहीं जा रहा। बिजली की समस्याओं से किसान परेशान है, लेकिन ठाकरे सरकार कुंभकर्ण की नींद सोई हुई है।
पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी का जादू स्थानीय निकाय चुनाव में भी चला। कोलकाता नगर निगम में टीएमसी की सुनामी के आगे सभी विपक्षी दल धाराशायी हो गए। तो भारत सरकार ने देश विरोधी प्रोपागेंडा फैलाने वाले बीस यूट्यूब चैनलों पर बैन लगा दिया है। ये चैनल और वेबसाइट कथित तौर पर पाकिस्तान से संचालित होते थे। वहीं उत्तर भारत में अनेक स्थानों पर पारा 60 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ गया है। इस कारण स्कूलों के बंद होने के आसार बढ़ गए हैं, क्योंकि केंद्र सरकार ने नई गाइडलाइन में कहा कि अगर तापमान 60 डिग्री सेल्सियस से नीचे जाता है तो इस स्थिति में सुबह की पाली में स्कूलों का संचालन नहीं किया जाए। इस बीच देश में अब तक ओमिक्रॉन के 202 मामलों की पुष्टि हुई है। सबसे ज्यादा प्रभावित राज्यों में दिल्ली और महाराष्ट्र शामिल है। दोनों राज्यों में ओमिक्रॉन के चौपन चौपन मामले मिले हैं। उधर सपा संरक्षण मुलायम सिंह यादव और संघ प्रमुख मोहन भागवत की फोटो पर उत्तर प्रदेश की सियासत गर्म होती जा रही है। अब समाजवादी पार्टी ने एक नई फोटो शेयर करके कांग्रेस पर पलटवार किया है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कोलकाता नगर निगम में टीएमसी की सुनामी के आगे सभी विपक्षी दल धाराशायी होते दिख रहे हैं। 144 वार्डों के लिए मतगणना मंगलवार सुबह शुरू हुई। मतगणना शुरू होने के बाद से ही सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस ने बड़ी बढ़त बना ली। मतगणना सुबह आठ बजे शुरू हुई। टीएमसी को उम्मीद है कि पार्टी इस बार 132 से ज़्यादा सीटें जीतेगी।
इस साल के विधानसभा चुनाव में 12 सीटों के मुकाबले भाजपा 2019 लोकसभा चुनाव में टीएमसी से 50 सीटें आगे थी। टीएमसी शहरी निकाय में साल 2010 से सत्ता में है। शुरुआती रिजल्ट में टीएमसी की जीत होने पर कोलकाता में ममता बनर्जी के आवास के बाहर जश्न मनाया जा रहा है। ममता बनर्जी ने कहा कि ये एक ऐतिहासिक जीत है। इसने एक स्पष्ट संदेश दिया है कि लोगों ने हमारे काम को स्वीकार किया है। बीजेपी, वाम और कांग्रेस कहीं नहीं है। पश्चिम बंगाल के परिवहन और आवास मंत्री और टीएमसी नेता फिरहाद हकीम ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा विभाजनकारी राजनीति करती है, जो पश्चिम बंगाल के लोगों को अस्वीकार्य है। उन्होंने कहा कि यह अच्छा है कि वामपंथी राज्यों में फिर से अपनी पैठ बना रहे हैं। वहीं माकपा के एक उम्मीदवार ने कलकत्ता उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल कर केएमसी के चुनाव को रद्द करने का अनुरोध किया है। उम्मीदवार ने कल हुए चुनाव में तृणमूल कांग्रेस के समर्थकों द्वारा हिंसा करने का आरोप लगाया है। तो भाजपा ने एक अन्य याचिका दायर कर चुनाव के दौरान हुई हिंसा का सबूत पीठ को देने की अनुमति मांगी है। भारत सरकार ने देश विरोधी प्रोपोगेंडा फैलाने वाले 20 यूट्यूब चैनलों पर बैन लगा दिया है। IT act में हाल ही में शामिल की गई गाइडलाइंस के आधार पर इन पर बैन लगाया गया है। इन यूट्यूब चैनलों के साथ दो वेबसाइटों को भी प्रतिबंधित किया गया है। ये चैनल और वेबसाइट कथित तौर पर पाकिस्तान से संचालित होते थे और देश में भारत विरोधी प्रोपेगेंडा फैलाते थे। एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि ये पहली बार है कि IT नियम 2021 के तहत आपातकालीन शक्तियों का इस्तेमाल भारत विरोधी प्रोपेगेंडा वेबसाइटों पर प्रतिबंध लगाने के लिए किया गया है। जांच से पता चला है कि ये वेबसाइटें और चैनल पाकिस्तान से चलाई जा रही थी। इन यूट्यूब चैनलों पर चलाए जाने वाला कंटेंट राष्ट्रीय सुरक्षा के लिहाज से ठीक नहीं है। बता दें कि भारत द्वारा बैन किए गए यूट्यूब चैनलों में से पंद्रह का स्वामित्व नया पाकिस्तान ग्रुप के पास है, जबकि अन्य में द नेकेड ट्रूथ, अड़तालीस समाचार और जुनेद हलीम अधिकारी शामिल है। एक सूत्र ने बताया कि सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय की सेक्रेटरी अपूर्व चंद्रा ने यूट्यूब और टेलीकॉम विभाग को लिखा कि इस कंटेंट को तत्काल प्रभाव से ब्लॉक किया जाए, क्योंकि ये भारत की संप्रभुता और अखंडता को प्रभावित करता है। अधिकारियों के अनुसार पाकिस्तान की इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस की मदद से ये प्रोपागेंडा फैलाया जा रहा था। इनमें नया पाकिस्तान नामक एक यूट्यूब चैनल कश्मीर कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का विरोध और अयोध्या जैसे मुद्दों पर झूठी खबरें चला रहा था। उत्तर भारत में अनेक स्थानों पर स्कूल खुले तो हैं, लेकिन उनके बंद होने का अंदेशा बढ़ने लगा है। ऐसा तापमान के कारण हो सकता है। दरअसल केंद्र सरकार ने नई गाइडलाइन में कहा कि अगर तापमान 60 डिग्री सेल्सियस से नीचे जाता है तो ऐसी स्थिति में सुबह की पाली में स्कूलों का संचालन नहीं किया जाए। इसके अलावा अगर जरूरत पड़ी तो स्कूल को बंद भी किया जा सकता है। केंद्र सरकार ने कहा है कि चूँकि दिसंबर के अंतिम सप्ताह से जनवरी के तीसरे सप्ताह तक लगभग पूरे उत्तर भारत में शीतलहर की स्थिति बनी रहती है। ऐसे में अगर स्कूलों को बंद करना पड़े तो स्कूल के प्रधानाध्यापक, शिक्षक, बच्चों और अभिभावकों को तुरंत सूचना उपलब्ध कराएं। इसके अलावा शीतलहर से बचाव के लिए विद्यालयों के नोटिस बोर्ड पर बचाव के लिए दिशा निर्देश के पोस्टर लगाने के निर्देश भी देने को कहा है। केंद्र सरकार की गाइडलाइन में कहा गया है कि यदि तापमान 60 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाए तो इसे शीतलहर की स्थिति मानी जाती है। इसके मद्देनजर जाड़ा में कोरोना की स्थिति से बचाव के लिए आवश्यक कार्रवाई करें। स्कूलों को सैनिटाइज कराएं। सैनिटाइज कराने के लिए स्थानीय पंचायत प्रतिनिधि और बीडीओ का सहयोग ले। इसके साथ ही बचाव के लिए कई सामान्य निर्देश दिए गए हैं। देश में अब तक ओमिक्रॉन के 202 मामलों की पुष्टि हुई है। सबसे ज्यादा प्रभावित राज्यों में दिल्ली और महाराष्ट्र शामिल है। दोनों राज्यों में ओमिक्रॉन के चौपन चौपन मामले मिले हैं। ओडिशा में आज दो नए संक्रमित मिले हैं। हेल्थ मिनिस्ट्री के आंकड़ों के मुताबिक देश में पिछले 24 घंटों में 5,356 कोरोना केस मिले हैं। वहीं ओमिक्रॉन के 77 पेशेंट्स ठीक हो चुके हैं। गुजरात सरकार ने ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों के बीच राज्य के आठ प्रमुख शहरों में नाइट कर्फ्यू 31 दिसंबर तक बढ़ा दिया है। कर्फ्यू का समय सुबह एक बजे से सुबह पाँच बजे तक रहेगा। इसमें अहमदाबाद, गांधीनगर, सूरत, राजकोट, वडोदरा, भावनगर, जामनगर और जूनागढ़ शामिल है। आदेश के मुताबिक रेस्तरां अपनी सीटिंग कैपेसिटी का केवल 75 प्रतिशत ही इस्तेमाल कर सकती है। वहीं शादियों में 400 लोगों की सीमा तय की गई है। रविवार को राजकोट जिले में राज्य का पहला ओमिक्रॉन संक्रमित मिला था। गुजरात में फिलहाल 11 ओमिक्रॉन संक्रमित मिले हैं। महाराष्ट्र के लिए अच्छी खबर है। यहाँ कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से प्रभावित चौपन लोगों में से 31 मरीजों को अस्पतालों से छुट्टी दे दी गई है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक सोमवार को राहत वाली बात यह भी रही कि नए वेरिएंट से संक्रमित एक भी मरीज नहीं मिला। ओमिक्रॉन से सबसे ज्यादा प्रभावित मुंबई है, यहाँ 22 मामले हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार 1 दिसंबर से राज्य के हवाई अड्डों पर एक लाख छत्तीस हजार चार सौ यात्री विदेश से आए हैं, जिनमें बीस हजार एक सौ पाँच जोखिम वाले देशों से हैं। सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव और संघ प्रमुख मोहन भागवत की फोटो पर उत्तर प्रदेश की सियासत गर्म होती जा रही है। अब समाजवादी पार्टी ने एक नई फोटो शेयर करके कांग्रेस पर पलटवार किया है। इस फोटो में सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव से एनसीपी नेता सुप्रिया सुले आशीर्वाद लेती हुई दिखाई दे रही है। पास में ही एनसीपी चीफ शरद पवार भी खड़े हैं। फोटो के साथ समाजवादी पार्टी ने लिखा है, राजनीतिक शिष्टाचार भूल चुकी है कांग्रेस। जिस कार्यक्रम की तस्वीर लगा रही कांग्रेस, उसी कार्यक्रम में कांग्रेस की सहयोगी एनसीपी के नेताओं ने भी लिया नेताजी का आशीर्वाद। इस पर क्या कहेगी कांग्रेस? इससे पहले मंगलवार को सोशल मीडिया पर संघ प्रमुख मोहन भागवत और सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव की एक साथ फोटो वायरल हुई थी। इसमें दोनों बैठकर किसी मुद्दे पर बातचीत करते हुए दिखाई दे रहे थे। इस फोटो को शेयर करके यूपी कांग्रेस ने सपा पर हमला किया था। लिखा था, नई सपा में स का मतलब संघवाद है। इसी बीच उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य एक बार फिर अपने बयान से चर्चा में हैं।
उन्होंने राहुल गांधी के हिंदू और हिंदुत्व को अलग अलग बताने पर निशाना साधा है। ट्वीट करके कहा है, जैसे सोनिया गांधी और राजीव गांधी के एक पुत्र राहुल गांधी है, उसी तरह हिंदू और हिंदुत्व एक ही है। अब कांग्रेस ने केशव मौर्य पर पलटवार किया है। यूपी कांग्रेस ने ट्वीट किया है कि जैसे मुख्यमंत्री के लिए कुर्सी और उप मुख्यमंत्री के लिए स्टूल अलग अलग है, वैसे ही हिंदू और हिंदुत्व अलग अलग है।
दुनिया भर में भारत का मान बढ़ा है। एक किसान की बेटी ने एक यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो से करीब तीन करोड़ रुपए की छात्रवृत्ति पाई है। तो अमेरिका में ओमिक्रॉन कोहराम मचाने लगा है। इस नए वेरिएंट से पहली मौत की पुष्टि हुई है। चिंता यह है कि करीब तिहत्तर फीसदी कोरोना के मरीज ओमिक्रॉन से भी संक्रमित पाए गए हैं। वहीं फिलीपीन में इस वर्ष के सबसे भीषण तूफान राय में मरने वालों की संख्या बढ़कर 208 हो गई है, जबकि बावन लोग अभी लापता है। देश में कई शहर और प्रांत संचार व बिजली सेवा ठप होने से जूझ रहे हैं। इस बीच स्पेसएक्स और टेस्ला कंपनी के संस्थापक अरबपति एलन मस्क ने कहा कि वे इस साल 11 अरब डॉलर से ज्यादा का टैक्स भुगतान करेंगे। मस्क का ये बयान अमेरिकी सीनेटर एलिजाबेथ वारेन के बाद आया है, जो लंबे समय से अमीरों पर उनकी कुल संपत्ति पर कर लगाने की वकालत करते रहे हैं। उधर पाकिस्तान के कराची शहर में कट्टरपंथियों की भीड़ ने हमला करके मां दुर्गा की मूर्ति के धड़ को तोड़ दिया। इमरान खान के राज में पिछले 22 महीनों में हिंदू मंदिरों पर यह नौवां बड़ा हमला है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
एक किसान की बेटी ने देश ही नहीं दुनिया भर में अपना और अपने क्षेत्र का नाम रोशन किया है। महज सत्रह वर्ष की आयु में तमिलनाडु की बेटी स्वेगा स्वामीनाथन ने अमेरिका की प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों में से एक यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो से करीब तीन करोड़ रुपए की छात्रवृत्ति पाई है। बता दें कि अमेरिका का यह विश्वविद्यालय इलिनॉय के शिकागो शहर में स्थित है। इसमें चार ग्रेजुएट डिवीजन है और छह प्रोफेशनल स्कूल जिनमें 2211 फैकल्टी मेंबर्स काम कर रहे हैं। इसमें इस समय 15,000 छात्र पढ़ाई कर रहे हैं, जिनमें 18 प्रतिशत अंतर्राष्ट्रीय छात्र हैं। तमिलनाडु के ईरोड जिले की निवासी सतारह वर्षीय लड़की स्वेगा स्वामीनाथन को अमेरिका में शिकागो विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री हासिल करने के लिए पूरे तीन करोड़ रुपए की स्कॉलरशिप मिली है। स्वेगा स्वामीनाथन के पिता एक किसान हैं। उनका परिवार ईरोड जिले के कसीपालयम नामक एक छोटे से गांव में रहता है। इस उपलब्धि को पाने में स्वेगा की मदद डेक्सटेरिटी ग्लोबल संस्था ने की। डेक्सटेरिटी ग्लोबल की ओर से बताया गया कि ईरोड के कसीपालयम गांव में रहने वाली है। संस्था से जुड़कर उसने नेतृत्व विकास और करियर विकास कार्यक्रमों के तहत प्रशिक्षण प्राप्त किया। वहीं स्वेगा ने अपनी उपलब्धि का श्रेय भी डेक्सटेरिटी ग्लोबल और इसके संस्थापक शरद सागर को दिया है। छात्रवृत्ति पर खुशी व्यक्त करते हुए स्वेगा स्वामीनाथन ने बताया कि जब वह चौदह साल की थी तब से डेक्सटेरिटी ग्लोबल द्वारा पहचाना और तैयार किया गया था।
कोरोना का नया वेरिएंट दुनिया भर में तेजी से फैल रहा है। अमेरिका में तो ये कोहराम मचाने लगा है। सोमवार को यहाँ इस नए वेरिएंट से पहली मौत की पुष्टि हुई तो तिहत्तर फीसदी कोरोना के मरीज ओमिक्रॉन से भी संक्रमित पाए गए। खतरे वाली बात यह है कि यह आंकड़ा महज एक सप्ताह के अंदर ही इतनी तेजी से बढ़ा है। सप्ताह भर पहले यहाँ तीन फीसदी कोरोना के मरीज ओमिक्रॉन से संक्रमित हो रहे थे। Centre for disease control and prevention ने बताया कि अमेरिका में एक सप्ताह में ही ओमिक्रॉन के मामले में छह गुना बढ़ोतरी हुई है। सीडीसी का कहना है कि अमेरिका में कई हिस्सों में ओमिक्रॉन का संक्रमण और भी ज्यादा हो सकता है। न्यूयॉर्क में तो नब्बे फीसदी नए मामलों के पीछे ओमिक्रॉन वेरिएंट ही एकमात्र कारण है। बीते एक सप्ताह पहले तक अमेरिका में डेल्टा वेरिएंट के ही मामले सबसे ज्यादा थे, लेकिन अब यहाँ इनकी संख्या सिर्फ 27 प्रतिशत ही रह गई है। अमेरिका में तेजी से बढ़ते वेरिएंट को देखते हुए राष्ट्रपति जो बाइडन ने लोगों से अपील की है कि वे वैक्सीन के दोनों डोज अवश्य लगवा लें। इसके अलावा सभी से बूस्टर डोज लगवाने की भी अपील की गई है। अमेरिका में स्वास्थ्य संक्रमण सेवाओं के निदेशक डॉक्टर एंथनी फॉसी ने इस सप्ताह बढ़ने वाले मामलों को लेकर पहले ही आगाह किया है। उन्होंने कहा कि देश में टीकों की कमी नहीं है, लेकिन कई लोग खुराक लेने से बच रहे हैं और क्रिसमस में सार्वजनिक जगहों पर खुलकर हिस्सा ले रहे हैं। इससे महामारी एक बार फिर पैर पसार सकती है। फिलीपीन में इस वर्ष के सबसे भीषण तूफान राय में मरने वालों की संख्या बढ़कर 208 हो गई है, जबकि बावन लोग अब भी लापता है। देश में कई शहर और प्रांत संचार व बिजली सेवा ठप होने से जूझ रहे हैं। हालात इतने खराब हो गए हैं कि लोग भोजन पानी के लिए भी मोहताज हो गए हैं। 123 मौतें केंद्रीय विसायत क्षेत्र में हुई हैं। इसके बाद पश्चिमी विसायत में 22 लोग मारे गए। इनके अलावा करागा में 10 और उत्तरी मिंडानाओ में सात मौतें भी हुई है। मौतों का ये सिलसिला सोमवार तड़के 208 तक पहुंच गया, जबकि घायलों की संख्या दो सौ उनचालीस है और कम से कम बावन लोग लापता हैं। फिलीपीन में 3000 से अधिक विभिन्न क्षेत्रों में एक लाख अस्सी हजार से ज्यादा लोग अब भी विस्थापित हैं। आपदा नियंत्रण संस्था ने मृतक संख्या अभी और बढ़ने की आशंका जताई है, क्योंकि कई इलाकों में संपर्क टूटने के कारण बचाव कर्मियों की पहुंच नहीं हो पाई है। बिजली कटौती और सड़क मार्ग कटने के कारण भी कई क्षेत्रों से संपर्क कटा हुआ है। मृतकों में कई लोग पेड़ या दीवार गिरने की चपेट में आ गए हैं, जबकि कई अचानक आई बाढ़ में डूब गए हैं। आपदा नियंत्रण टीम ने बताया कि कई लोग भूस्खलन में जिंदा दब गए हैं। जानकारी के मुताबिक छतों, मलबे और कांच के टुकड़ों के उड़ने से कम से कम चौदह ग्रामीणों की मौत हो गई है। सौ से अधिक अन्य घायल हो गए हैं। मध्य द्वीप प्रांतों में तूफान से सात लाख से अधिक लोग प्रभावित हुए हैं, जिनमें चार लाख से अधिक लोग आपातकालीन आश्रयों में भेजे गए हैं।
स्पेसएक्स और टेस्ला कंपनी के संस्थापक अरबपति एलन मस्क ने कहा कि वे इस साल 11 अरब डॉलर से ज्यादा का टैक्स भुगतान करेंगे। मस्क का ये बयान अमेरिकी सीनेटर एलिजाबेथ वारेन के बाद आया है, जो लंबे समय से अमीरों पर उनकी कुल संपत्ति पर कर लगाने की वकालत करते रहे हैं। अगर मस्क ने इतना भुगतान किया तो ये टैक्स रकम अमेरिकी कोष सेवा में रिकॉर्ड भुगतान करेगी। इतना टैक्स का भुगतान अभी तक किसी भी अमेरिकन ने नहीं किया है। मस्क ने भी इसी साल दिसंबर में कहा था कि वो जितना टैक्स का भुगतान करेंगे उतना अभी अमेरिका के इतिहास में किसी ने भी नहीं किया है। दरअसल पिछले कुछ हफ्तों में मस्क ने 14 बिलियन यूएस डॉलर के लगभग 12.9 टेस्ला शेयर बेचे हैं। अब अमेरिकी कानून के मुताबिक उन्हें इस पर कैपिटल गेन टैक्स देना होगा। मस्क को 10 प्रतिशत लक्ष्य हासिल करने के लिए और 4.1 मिलियन टेस्ला शेयर बेचने होंगे। मस्क ने 18 दिसंबर तक टेस्ला के लगभग 14 बिलियन डॉलर के 12.9 मिलियन शेयर बेचे हैं। उनके पास टेस्ला के अलावा स्पेस एक्स जैसी कई कंपनियां हैं। बता दें कि मस्क फोर्ब्स की रियल टाइम अरबपतियों की सूची के मुताबिक सोमवार तक 244.2 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस को पीछे छोड़ते हुए पहले स्थान पर है। 13 दिसंबर को टाइम पत्रिका ने उन्हें पर्सन ऑफ द ईयर 2021 के रूप में नामित किया है। पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाने का वादा करके सत्ता में आए इमरान खान के शासनकाल में हिंदू मंदिरों पर हमले बढ़ते ही जा रहे हैं। ताज़ा हमले में पाकिस्तान की आर्थिक राजधानी कहे जाने वाले कराची शहर में एक हिंदू मंदिर में कट्टरपंथियों की भीड़ ने हमला करके मां दुर्गा की मूर्ति के धड़ को तोड़ दिया। कट्टरपंथियों ने मंदिर में काफी तोड़फोड़ भी की है। इमरान के राज्य में पिछले 22 महीनों में हिंदू मंदिरों पर यह नौवां बड़ा हमला है। कराची में बड़ी संख्या में हिंदू रहते हैं। उनकी भावनाओं पर इमरान सरकार ने सीधा आघात किया है। लोगों में रोष है और ये मामला ऐसे समय पर हुआ है जब सुप्रीम कोर्ट लगातार नोटिस जारी कर रहा है और इमरान खान सरकार दावा कर रही है कि वे मंदिरों की रक्षा कर रहे हैं। हालांकि इमरान खान का ये दावा खोखला साबित हो रहा है और कट्टरपंथी लगातार पाकिस्तान में हिंदुओं के धर्मस्थलों पर हमले कर रहे हैं। अभी कुछ महीने पहले पाकिस्तान के पंजाब सूबे में गणेश मंदिर पर कट्टरपंथियों ने हमला करके मंदिर को तहस नहस कर दिया था। इस हमले के बाद पूरी दुनिया में काफी तीखी आलोचना हुई तो प्रधानमंत्री इमरान खान ने 24 घंटे बाद चुप्पी तोड़ी थी। इमरान खान ने यह भी वादा किया कि उनकी सरकार इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाएगी। इससे पहले भी इमरान खान ने इस्लामाबाद में एक मंदिर निर्माण का वादा किया था, लेकिन कट्टरपंथियों के विरोध के कारण उन्होंने अपने वादे को तोड़ दिया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।